नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचारों में आप लोगों के लिए लेकर आए हैं ताजा बड़ी खबरें। इन खबरों में जानेंगे दोस्तों, सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ की आई है अहम टिप्पणी। क्या दोस्तों लगने वाला है पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन? इसी के साथ जानेंगे, ताजा बड़ी खबर आ रही है दोस्तों। बीजेपी की सभी साजिशों को नाकाम करके दिखाएँगे। लेटरल एंट्री विज्ञापन रद्द होने पर बोले हैं एलओपी rahulgandhi। इसी प्रकार की दोस्तों खबरें जानिए, बने रहिए साथ में। वहीं आप लोग भी मानते हैं rahulgandhi की लोकप्रियता बढ़ रही है और विपक्ष के दबाव में सरकार को यहाँ पे कई विवादित फैसले भी वापस लेने पड़े। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। पश्चिम बंगाल में हुई घटना को लेकर यहाँ पे लगातार विपक्षी दल हमलावर हैं। यहाँ तक कि दोस्तों पश्चिम बंगाल के गवर्नर ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की है। यहाँ पे कई दोस्तों खबरें सामने निकल के आ रही हैं इस संबंध में। जो ताजा बड़ी खबर आ रही है उसमें बताते चले दोस्तों, लगातार बंगाल में सीएम बनर्जी पे हमलावर हैं बीजेपी नेता और उनके इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। सीएम बनर्जी पर बिगड़ती कानून व्यवस्था का आरोप लगाते हुए उनका इस्तीफा मांगना शुरू कर दिया गया है और अब तो राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग भी होने लगी है। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में भी विधानसभा चुनाव में देरी के चलते राष्ट्रपति शासन लगाने की अटकलें लग रही हैं। बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस स्थिति में पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन की संभावनाएँ बढ़ गई हैं। दोस्तों, बीजेपी नेताओं की मांग पर राज्यपाल बोस ने कहा कि जो भी फैसला लिया जाएगा वह जल्द से जल्द आपके सामने आएगा। देख सकते हैं दोस्तों, ये बड़ी खबर निकल के आई है। महाराष्ट्र में चुनावों में देरी, वहीं बंगाल में जारी घटनाक्रम पर राष्ट्रपति शासन लगाने की यहाँ पे पुष्टि किसी भी समय हो सकती है। यूपीएससी लेटरल एंट्री पर सरकार की हुई है जबरदस्त फजीहत। मोदी ने कहा विज्ञापन वापस लो, राहुल का दबाव रंग लाया। दोस्तों, लेटरल एंट्री पर लगी रोक rahulgandhi और विपक्ष की जोरदार जीत कही जाएगी। ये तो होना ही था। मोदी जी की भद्द पिट गई, उनकी सरकार और उनकी पार्टी एक बार फिर फजीहत का शिकार हो गई। सकते हैं जब नेता विचार विमर्श में भरोसा नहीं रखते और मनमानी करने पर आमादा होते तो यही होता है। लेटरल एंट्री का फैसला उन्हें वापस लेना पड़ गया। विपक्षी दल तो धावा बोल ही रहे थे, सहयोगी दलों की ओर से भी विरोध शुरू हो गया था। नीतीश और चिराग पासवान दोनों लोग खुलकर सामने आ गए थे। नायडू ने जरूर समर्थन का ऐलान किया, मगर वे भी कभी भी अपने फैसले से पलट सकते थे। लेटरल एंट्री जैसी साजिशों को नाकाम करके दिखाएँगे। केंद्र की चिट्ठी के बाद बीजेपी पर हमलावर है rahulgandhi।
rahulgandhi ने कहा कि संविधान और आरक्षण व्यवस्था की हम हर कीमत पर रक्षा करेंगे। भाजपा की लेटरल एंट्री जैसी और साजिशों को भी आने वाले समय में हम नाकाम करके दिखाएंगे। rahulgandhi बोले, मैं एक बार फिर कह रहा हूं, पचास फीसदी आरक्षण सीमा को तोड़कर हम जातिगत गिनती के आधार पर सामाजिक न्याय सुनिश्चित करेंगे। वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के ही सहयोगी सपा प्रमुख akhileshyadav बोले, लेटरल एंट्री ने भाजपा का आरक्षण विरोधी चेहरा उजागर कर दिया है। दोस्तों देख सकते हैं बीजेपी के जबरदस्त फजीहत हो रही है इस पूरे मामले पर। जी हां दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कांग्रेस के निन्यानवे सांसदों को दी है बड़ी राहत। हुई है कांग्रेस की यूपी के इलाहाबाद हाई कोर्ट में बड़ी जीत। निन्यानवे सांसदों को निर्वाचन को अवैध घोषित करने की मांग वाली याचिका खारिज कर दी है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक याचिका पर आज सुनवाई की है, जिसमें कांग्रेस के निन्यानवे सांसदों को यहां पर निर्वाचन को अवैध घोषित करने, कांग्रेस पार्टी का पंजीकरण रद्द करने और चुनाव चिन्ह जब्त करने की मांग को लेकर दाखिल जनहित याचिका खारिज कर दी। कोर्ट ने याची के अधिवक्ता के अनुरोध पर याचिका को वापस लेने के आधार पर याचिका खारिज की। और यहाँ पे दोस्तों आपको बताते चलें, यह आदेश न्यायमूर्ति एम के गुप्ता और न्यायमूर्ति मनीष कुमार निगम की खंडपीठ ने सुनाया है। दोस्तों देख सकते हैं बड़ी जीत हुई है, एक और साजिश विफल हुई है बीजेपी की। की ताजा बड़ी खबर आ रही है, टाइम्स ऑफ इंडिया का एक और बड़ा खुलासा, ईवीएम का एक और कांड आया है सामने। दोस्तों चुनाव आयोग ने यूपी में ईवीएम में पड़े सैंतालीस हजार आठ सौ चौरानवे वोट रद्द किए। जी हां, चुनाव आयोग के आंकड़ों से पता चला है कि यूपी में सात चरणों की समाप्ति के बाद कुल ईवीएम में वोट यहां पे आठ करोड़ सतहत्तर लाख तेईस हजार अट्ठाईस थे, लेकिन चार जून को ईवीएम में वोट जब गिने गए तो आठ करोड़ छिहत्तर लाख पचहत्तर हजार एक सौ चौंतीस गिने गए। दोस्तों बैलेट पेपर पर गलत निशान मुहर लग जाने पर वोट रद्द करने तो समझ में आता है, लेकिन ईवीएम में पड़े वोट आखिर कैसे रद्द किए जा सकते हैं? और सवाल ये उठ रहा है कि आखिर किसको फायदा पहुंचाने के लिए ये सब किया गया। ये गड़बड़ी एक के बाद एक सामने आ रही है। एडीआर की रिपोर्ट, अब यहाँ पे टाइम्स ऑफ इंडिया का बड़ा खुलासा, चुनाव आयोग घिरता जा रहा है, ईवीएम को सुरक्षित बताता है, लेकिन दोस्तों चुनाव आयोग की अभी तक कोई इस मामले पे सफाई नहीं आई है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को लेकर आ रही है बड़ी खबर। केजरीवाल को फिर नहीं मिली राहत, कोर्ट ने 27 अगस्त तक बढ़ाई है न्यायिक हिरासत। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को एक बार फिर से बड़ा झटका लगा। आबकारी नीति मामले में सीबीआई केस में अभी भी तिहाड़ में बंद हैं। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत देने से इनकार कर दिया था और गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली उनकी याचिका पर सीबीआई से जवाब तलब किया था, उसे नोटिस जारी किया था।
दोस्तों, आपको बताते चलें, न्यायमूर्ति सूर्यकांत और उज्जवल भुइयां की पीठ के समक्ष इस मामले की सुनवाई हुई, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फिर से राहत नहीं मिली और यहाँ पे सीएम केजरीवाल की न्यायिक हिरासत को 27 अगस्त तक के लिए बढ़ा दिया गया है। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने बना दिया है पूरा प्लान। 21 और 22 अगस्त को जम्मू कश्मीर श्रीनगर दौरे पर रहेंगे राहुल और खड़गे। आगामी विधानसभा चुनावों में कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे और पार्टी के पूर्व प्रमुख rahulgandhi महत्वपूर्ण बैठकों के लिए जम्मू कश्मीर पहुंचेंगे। 21 अगस्त को जम्मू, 22 को श्रीनगर का दौरा किया जाएगा। आपको बताते चले दोस्तों, कांग्रेस के महासचिव संगठन के सी वेणुगोपाल ने एक्स पर यह जानकारी साझा की है। इस बार कांग्रेस पार्टी जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में अकेले ही उतरने का मूड बना चुकी है। तीन चरणों में ये चुनाव संपन्न होंगे। दोस्तों, इसके लिए कांग्रेस पार्टी ने पूरी तैयारी कर ली है और माना जा रहा है इन्हीं दो दिन के अंदर उम्मीदवारों की फाइनल लिस्ट भी जारी कर दी जाए। तलब है नब्बे सदस्यीय जम्मू और कश्मीर विधानसभा के लिए तीन चरणों में मतदान संपन्न होगा। चार अक्टूबर को यहाँ पे नतीजे हरियाणा के साथ ही घोषित किए जाएंगे। ये दोस्तों अपडेट आई है, अगली खबर की ओर चलते हैं। दूसरी तरफ महाराष्ट्र से अपडेट आई है। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनावों की फिलहाल घोषणा तो नहीं हुई, लेकिन राजनीतिक गतिविधियां तो जारी हैं, तेज भी हैं। चुनाव के ऐलान से पहले ही दल बदल का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में मुंबई बीजेपी के नेता रवि लड़ंगे यहाँ पे उद्धव ठाकरे की उपस्थिति में शिवसेना उद्धव गुट में शामिल हो गए। दोस्तों आपको बताते चलें, यहाँ पे एनडीए को बड़ा झटका लगा है। महाराष्ट्र चुनाव से पहले बीजेपी को ये तगड़ा झटका लगा है। उद्धव ठाकरे की पार्टी में दिग्गज नेताओं का आना लगातार जारी है। दोस्तों माना जा रहा है कि एनडीए में बड़ी फूट पड़ चुकी है और जिस प्रकार के नतीजे लोकसभा चुनाव में रहे उससे सभी को लगता है यहाँ पे महाविकास आघाड़ी शानदार प्रदर्शन महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में करेगा। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा बड़े दिग्गज नेता रुख कर रहे हैं महाविकास आघाड़ी का। ये थी आज की बड़ी खबरें। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, जिससे कि बड़ी खबरें आपके दोस्त भी जान सके। बहुत बहुत धन्यवाद।